Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज की वीडियो में हम डिटेल BANKNIFTY का एनालिसिस जानने वाले हैं। निफ्टी और फिन निफ्टी का डिटेल्ड एनालिसिस ऑलरेडी आपको दे चुके हैं, नहीं देखी है वीडियो जरूर जाके देख लें। आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा। मंडे फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसे बिल्कुल भी मिस ना करें। सिमिलर इस वीडियो में हम BANKNIFTY का एनालिसिस जानेंगे, मंडे स्पेसिफिक लेवल्स और ट्रेड्स की तो बात करेंगे ही, लेकिन साथ साथ मार्केट का पोजिशनल ब्रॉडर आउटलुक भी जानेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, ध्यान से पूरी वीडियो ज़रूर देखें। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक भी कर देना। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। पहले पोजिशनली देखते हैं मार्केट में क्या हुआ और क्या हमने डिस्कस किया था। अब ये देखिए, ये निफ्टी का वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट है। हमने क्लियरली डिस्कस किया था कि अगर मार्केट 45,000 लेवल का अपसाइड ब्रेकआउट देती है तो मार्केट क्लियर कट एक बहुत अच्छे बुल रन में एंटर करेगी, बहुत बड़ा अपमूव एक्सपेक्टेड है। यहाँ से डायरेक्टली जो हमने आपको टारगेट बताया था वो था 46,400, यानी डायरेक्टली 1400 पॉइंट्स की रैली एक्सपेक्टेड थी 45,000 लेवल के ब्रेकआउट के बाद। और आप क्लियरली देख सकते हैं हमने ब्रेकआउट दिया और उसके बाद ऑलमोस्ट हम हमारे टारगेट के पास आ चुके हैं। 1400 पॉइंट्स का टारगेट था और मोर देन 1300 पॉइंट्स की रैली ऑलरेडी हम मार्केट में देख चुके हैं। तो मार्केट बहुत नियर बाय है हमारे टारगेट और मेजर रेजिस्टेंस के, इसीलिए यहाँ से बहुत लिमिटेड हमें अपसाइड दिखती है। और अभी एग्जैक्टली सेम टाइम पे निफ्टी भी एक मेजर रेजिस्टेंस पे है, तो इसीलिए करंट मार्केट में हमें बहुत ज़्यादा अपसाइड दिखाई नहीं देती है। Market both Nifty bank Nifty में मेजर रेजिस्टेंस पे है, तो यहाँ से एक डिप आ सकता है मार्केट में। और डिप में जो हमारा मेजर सपोर्ट लेवल होगा वो होगा BANKNIFTY में 45,600। अगर मार्केट यहाँ से डिप करने लगती है तो हम इस लेवल तक आ सकते हैं, यहाँ तक फॉल एक्सपेक्टेड है। कोई बहुत बड़ा क्रैश एक्सपेक्टेड नहीं है, लेकिन स्लोली हम इस लेवल तक फॉल कर सकते हैं। अगर करंटली स्ट्रैटेजी की बात करें कि BANKNIFTY में पोजिशनली क्या ट्रेड बन सकता है, सबसे अच्छा ट्रेड बनेगा कि आप कॉल को सेल कर सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में कोई ज़्यादा फायदा नहीं है, कोई बहुत बड़ा ट्रेंडिंग मूव अभी मार्केट में एक्सपेक्टेड नहीं है, लेकिन अपसाइड बहुत लिमिटेड मार्केट की अपसाइड है, तो इसीलिए आप कॉल को ज़रूर सेल करके ट्रेड बना सकते हैं। अपसाइड बहुत ज़्यादा लिमिटेड है, इसी चीज़ को हम फॉलो कर रहे हैं क्योंकि 46,400 एक मेजर रेजिस्टेंस है। पहले हम क्लियर कट बुलिश थे, बुलिश मार्केट हमें देखने को भी मिली और अब हम एग्जैक्टली टारगेट्स के आसपास आ चुके हैं, तो यहाँ मार्केट को रेजिस्टेंस भी फेस करनी चाहिए। लाइफ टाइम टॉप भी BANKNIFTY का इसी लेवल के आसपास है और इमीडिएट निफ्टी भी एक मेजर रेजिस्टेंस पे है। तो ये सारे साइंस हैं कि मार्केट यहाँ स्ट्रगल कर सकती है। ये clear cut simple positional outlook है। ट्रेड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि बेस्ट ट्रेड होगा कि आप कॉल्स को सेल करके चले, ठीक है। Simple clear view point bank Nifty का पोजिशनली।
लेकिन अब इतने बड़े लेवल्स पे इंट्राडे ट्रेड्स बनेंगे नहीं। मंडे एग्जैक्टली कैसे आप ट्रेड्स कर सकते हैं, गैप डाउन ओपनिंग दिख रही है ऑलरेडी एक मंडे, तो गैप डाउन ओपनिंग के बाद आपको कैसे ट्रेड्स बनाने और फ्राइडे क्या हुआ मार्केट में एग्जैक्टली वो डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए फ्राइडे की अगर मार्केट देखें तो दोनों लेवल्स के मिड में ओपनिंग हुई थी, जो हमारे दोनों मेजर लेवल्स थे उनके मिड में ओपनिंग हुई थी। लोअर साइड सपोर्ट था 46,000, अप साइड रेजिस्टेंस लेवल था 46,200। दोनों लेवल्स के मिड में ओपनिंग हुई। हमने जो ट्रेड डिस्कस किया था वो किया था कि अगर हमें मार्केट 46,000 के आसपास मिल जाए ना, वो हमारे लिए बेस्ट एंट्री होगी, यहाँ से आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं। और पूरे दिन वो एंट्री नहीं मिली क्योंकि मार्केट देखो लेवल्स के मिड में है। यहाँ भी 46,000 से हमें मार्केट में गैप दिख रहा है और यहाँ भी 46,000 से मार्केट दूर है, तो एग्जैक्टली मार्केट हमारे एंट्री लेवल तक नहीं आई, इसीलिए हमें कोई ट्रेड नहीं मिला। ऑलमोस्ट फ्राइडे हमारे लिए BANKNIFTY में कोई ट्रेड्स नहीं थे। वैसे फ्राइडे हमें बहुत ज़्यादा बड़े मूव्स भी नहीं देखने को मिले। यहाँ पे हम 46,200 के अबव जा रहे हैं, लेकिन यहाँ भी जो ब्रेकआउट कंफर्मेशन कैंडल थी वो बड़ी थी। हमारा नेक्स्ट टारगेट था 46,350। ऑलमोस्ट ब्रेकआउट कंफर्मेशन में हमारा 50% से ज़्यादा मूव आ चुका था, इसीलिए अपसाइड के भी ट्रेड्स नहीं बनते। इसीलिए फ्राइडे ऑलमोस्ट पूरा दिन हमारे लिए नो ट्रेड्स का था, कोई ट्रेड्स BANKNIFTY में नहीं दिखते हैं। बोथ साइड हमें मूव ज़रूर देखने को मिले, लेकिन हमारी एंट्री तक मार्केट नहीं आई। 46,000 के आसपास एंट्री मिलती तो वो बहुत ही अच्छे ट्रेड थे, वहाँ से हम ज़रूर अपसाइड कैच कर सकते थे, लेकिन वो डिप हमें देखने को नहीं मिला। तो अब ये फ्राइडे की मार्केट बात हुई, लेकिन हम मंडे क्या करना है वो डायरेक्टली डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ 46,200 के जस्ट अबव क्लोजिंग आई है, यहाँ लोअर दिख रही है लेकिन एवरेज क्लोजिंग 46,200 के अबव आई है, ठीक है। तो इमीडिएट 46,200 सपोर्ट लेवल होगा, उसके बाद 46,000, उसके बाद 45,850 एंड 45,650। अपसाइड एक ही लेवल बताऊंगा क्योंकि बहुत ही लिमिटेड अपसाइड दिखती है, वो लेवल है 46,350। इसी के आसपास हमारा पोजिशनल रेजिस्टेंस लेवल भी है 46,400। तो अपसाइड बहुत ही लिमिटेड है, इसीलिए हम एक ही लेवल अभी बता रहे हैं। और ट्रेड्स की बात करें, मंडे गैप डाउन ओपनिंग दिख रही है। गैप डाउन ओपनिंग में हमें वॉच आउट करना है क्या मार्केट 46,000 को लोअर साइड ब्रेक कर पाती है। अगर 46,000 को मार्केट ने लोअर साइड ब्रेक किया तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है। टारगेट 45,850 पहला, और ये लेवल भी ब्रेक होता है तो फर्दर एक बड़ा फॉल आएगा 45,650 तक। यहाँ तक हम फॉल कर सकते हैं। पुट का बहुत ही सिंपल ट्रेड है कि 46,000 के बिलो अगर मार्केट जाती है तो ये फॉल कंटिन्यू रहेगा। सिंपल, क्लियर, पुट का ट्रेड क्लियर है। कॉल में एंट्री देखो अपसाइड तो है नहीं क्योंकि बहुत मेजर रेजिस्टेंस के आसपास है। लोअर साइड अगर हम 45,650 तक आ जाते हैं ना और इस लेवल को होल्ड कर लेते हैं तो यहाँ से आप रिवर्सल में कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि इसी के आसपास हमारा पोजिशनल सपोर्ट लेवल भी है। अभी जो आपको याद होगा मैंने बताया था 45,600, यहाँ ये मेजर सपोर्ट है, इसीलिए 45,650 के आसपास भी आप इंट्राडे कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं। यानी कॉल में एंट्री करने के लिए हमें मार्केट में एक बड़ा डिप चाहिए, तब हम रिवर्सल में कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं। ये सिंपल क्लियर सेटअप है मंडे के लिए। होप सारी चीज़ें क्लियर है, इतना ही सिंपल रखना है। एंड इसके अलावा अगर कुछ मार्केट में डिफरेंट ओपनिंग दिखती है तो वो मैं आपको फ्री टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर दूंगा। जो हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है Options Guide, अगर ज्वाइन नहीं किया है तो कर सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, जब आप टेलीग्राम पे सर्च करके जाएंगे ना Options Guide, आपको बहुत सारे फेक चैनल्स भी मिलेंगे। अगर किसी भी चैनल पे कोई भी पेड सर्विस दी जा रही है या फिर प्रॉफिट शेयरिंग या ऐसी कोई भी स्कीम सेल की जा रही है, वो हमारा ग्रुप नहीं है। हमारा ग्रुप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो गलती से भी फ्रॉड फेक ग्रुप ज्वाइन ना करे। कोई भी फीस मांगी जाए आपसे या कुछ सेल किया जाए तो समझ लीजिए वो फ्रॉड ग्रुप है, उसे ज्वाइन ना करें। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। हम रेगुलर कुछ ग्रुप में शेयर नहीं करते हैं, मोस्टली हम डेली वीडियोस के लिंक शेयर करते हैं। एंड अगर कुछ ऐसा हो जो हमने ऑलरेडी वीडियो में डिस्कस नहीं किया है, वो हमें देखने को मिलता है मार्केट में, तो वो हम शेयर करते हैं। इसलिए फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ, फ्री ग्रुप है, सिर्फ उसी को ज्वाइन करें। एंड इसके अलावा जिन लोगों ने भी रिसेंटली हमारे लिंक से अकाउंट ओपन किया है, मैं आपको इस ट्यूसडे तक ग्रुप में ऐड कर दूंगा, जो हमारा premium ग्रुप है, जहां हम आपके साथ swing trading stock idea share करते हैं। तो उस ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए आपको सिंपली हमारे लिंक से अकाउंट ओपन करना होता है। जिन लोगों ने भी लास्ट वीक ओपन किया है, लास्ट वीक थोड़ा बिजी था मैं, तो ट्यूसडे तक मैं आप सभी को ऐड कर दूंगा। और अगर आप न्यू हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं, तो सिंपली हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा होप वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर दें, एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।